Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं ऑल इंडिया स्टूडेंट्स कम्युनिटी में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम कवर करने वाले हैं वन लाइनर्स की फॉर्म में बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आज के, जो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर होंगे। तो चलो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल के चौथे सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल जो हैं जीसी मुर्मू साहब, उनके चौथे सलाहकार बन गए हैं बशीर अहमद खान। दूसरा क्वेश्चन है, रोपैक्स नामक की एक नई यात्री नौका सेवा का उद्घाटन किस राज्य ने किया? तो रोपैक्स नाम की एक नई यात्री नौका सेवा का उद्घाटन किया गया है महाराष्ट्र द्वारा। थर्ड क्वेश्चन है, किस राज्य ने सीमेस्ट और सीमैट नामक की योजनाएं लॉन्च की है? तो सीमेस्ट और सीमैट नाम की योजनाएं लॉन्च की गई है मणिपुर द्वारा। अपने कौन किसके लिए? खिलाड़ियों के लिए जो वहाँ पर नेशनल और इंटरनेशनल पर पार्टिसिपेट करते हैं, और दूसरा जो आर्टिस्ट है वहाँ के, उनके लिए। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारत के किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश को राज्यसभा के लिए नामित किया? तो रंजन गोगोई साहब को नामित किया है राज्यसभा में। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, हाल ही में यूएनडीपी द्वारा जारी किए गए gender social norms index report के अनुसार कितने देशों ने लैंगिक समानता हासिल कर ली है? तो अभी जो यूएनडीपी की जो रिपोर्ट आई है उसमें कोई भी ऐसा देश नहीं है जिसने लैंगिक समानता जो है हासिल कर ली हो। तो करेक्ट आंसर होगा 0। अब एक बार इनको फटाफट से दोबारा देख लेते हैं। तो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? जीसी मुर्मू साहब। उनके चौथे सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? बशीर अहमद खान को। बहुत बढ़िया। जब मैं पूछता हूं ना तो बोला करो, मजा आएगा क्लास में। दूसरा है, रोपैक्स नाम की नई यात्री नौका सेवा का उद्घाटन किस राज्य ने किया? Very good. Third, सीमेस्ट और सीमैट नाम की योजनाएं लॉन्च की है मणिपुर। बहुत बढ़िया। रामनाथ कोविंद ने किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश को राज्यसभा के लिए नामित किया? Very good, Ranjan Gogoi. Question number fifth, UNDP की जो रिपोर्ट आई है उसके अनुसार कितने देशों ने लैंगिक समानता हासिल कर ली है? कोई भी देश ऐसा नहीं है जहां पर पुरुष और महिलाएं जो हैं सेम हो गए। तो करेक्ट आंसर होगा 0। अब आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो के बीच में मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछने वाला हूं आज, और उनके जवाब मुझे कमेंट के अंदर चाहिए। देखते हैं आपको पता है कि नहीं पता। अभी CHSL का जो एग्जाम हुआ कल, उसमें पूछे गए। क्वेश्चन नंबर 6 है, हाल ही में आदित्य धर, यह है आदित्य धर के साथ किस गोलपुड़ी श्रीनिवास राष्ट्रीय पुरस्कार 2019 के लिए किस फिल्म निर्माता को चुना गया है?
तो आदित्य धर के साथ गोलपुडी श्रीनिवास राष्ट्रीय पुरस्कार 2019 ये किसको मिला है ये पूछा गया है। तो ये मिला है मधुसी नारायण को। किसको मिला है? आदित्य धर के साथ मधुसी नारायण को गोलपुडी श्रीनिवास राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर 7, हाल ही में पहला कोविड-19 टीका परीक्षण किस देश में शुरू हुआ? तो अमेरिका ने इसको स्टार्ट किया है इसका परीक्षण। Question number 8, an extraordinary life a biography of Manohar Parrikar, ये पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है सदगुरु पाटिल और मायाभूषण नागवेकर ने। क्वेश्चन नंबर 9 है, हाल ही में सभी वित्तीय बाजारों को निलंबित करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? फिलीपींस। फिलीपींस जो है ये दुनिया का पहला बाजार होगा जिसने अपने सारे वित्तीय बाजारों को निलंबित कर दिया है। क्वेश्चन नंबर 10 है, हाल ही में किसे चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है आरफा शेरवानी और रोहिणी मोहन को। अब एक बार दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं और जल्दी जल्दी बोलेंगे। मैं क्वेश्चन पूछूंगा, आप जवाब देंगे, मन ही मन में बोले, लेकिन लगे कि आप मुझे जवाब बता रहे हो, चाहे पढ़ के बोलो, इससे चीज़ें याद रहेंगी। आदित्य धर के साथ गोलपुडी श्रीनिवास राष्ट्रीय पुरस्कार 2019 किसने जीता? बहुत बढ़िया, Madhusi Narayan, very good. कोविड-19 का टीका परीक्षण करने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? अमेरिका, बहुत बढ़िया। An extraordinary life a biography of Manohar Parrikar, यह पुस्तक किसने लिखी? सदगुरु पाटिल और मायाभूषण नागवेकर। क्वेश्चन नंबर 9, सभी वित्तीय बाजारों को निलंबित करने वाला दुनिया का पहला देश? फिलीपींस। हाल ही में किसे चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आरफा शेरवानी और Mohini Rohan. Question number 11, Khelo India के तहत ग्रामीण और जनजातीय खेलों को बढ़ावा देने के लिए किन विधाओं की पहचान की गई है? मलखम एवं गतिक, कलारीपायडू और थंगटा, ये तीन खेल है जो जनजाति खेलों को बढ़ावा देंगे। कौन कौन से? मलखम एवं गतिका, कलारीपायडू और थंगटा। क्वेश्चन नंबर 12, हाल ही में अमेरिका फेडरल रिजर्व ने कोरोना वायरस से होने वाले नुकसान को रोकने के लिए अपने ब्याज दरों को घटाकर कितना कर दिया है? 0%। कितना कर दिया है? 0%। जम्मू कश्मीर का मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? हृदय कुमार को। किसे शुरू? हृदय कुमार को। अब एक बार दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं फटाक से। खेलो इंडिया के तहत ग्रामीण और जनजातीय खेलों को बढ़ावा देने के लिए किन विधाओं को पहचान की गई है? तीन को। कौन कौन सी है? मलकम एवं गतिका, कलारीपायडू और थंगटा। बहुत बढ़िया। Question number 12, America Federal Reserve ने अपनी ब्याज दर को घटाकर कितना कर दिया है? 0%। Very good. 13, हाल ही में जम्मू कश्मीर का मुख्य निर्वाचन अधिकारी किसे नियुक्त किया गया है? हृदय कुमार को। मैं दो क्वेश्चन पूछूंगा आज आपसे, वीडियो के लास्ट में बने रहिएगा। अब एक बार इंग्लिश में चीज़ों को जल्दी से पढ़ लेते हैं ताकि जो इंग्लिश वाले हैं उनको भी दिक्कत ना हो। पहला, who has been appointed as the fourth adviser to the Lieutenant Governor of Jammu and Kashmir? Basir Ahmad Khan. Very good. Which state has launched schemes named CMAST and CMAT? Manipur.
Which former Chief Justice of India was nominated to the Rajya Sabha by President Ramnath Kovind? Ranjan Gogoi. Question number 4. According to the Gender Social Norms Index report released by the UNDP, how many countries achieved gender equality? 0. Along with Aditya Dhar, who has been chosen as the filmmaker for the Gollapudi Srinivas National Award 2019? Madhu C. Narayan. Question number 6. In which country has the first COVID-19 vaccine human trial has been started? America. Question number 7. Who wrote a book called An Extraordinary, a biography of Manohar Parrikar? Satguru Patil and Maya Bhushan Nagvekar. Question number 8. Which country has become first in world to suspend all financial markets? Philippines. Question number 9. Who has been awarded with the Chameli Devi Jain Award? Arfa Sherwani and Rohini Mohan. Question number 10. In which state a new passenger ferry service called Ropax has been inaugurated? And the correct answer is Maharashtra. Question number 11. Who has been appointed as the Chief Electoral Officer of Jammu and Kashmir? Hridesh Kumar. Question number 12. The US Federal Reserve has reduced its interest rate to prevent damage from the coronavirus to 0%. Question number 13. Which sports disciplines has been identified to promote rural and tribal sports under Khelo India? Tungtha, Mallakhamb, Gatka and Kalaripayattu. And दोस्तों, ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स। अब मैंने कहा था कि मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा जो कल के एग्जाम में आप लोगों से पूछे गए, जैसे आईबी के डायरेक्टर जनरल कौन है, कमेंट करके बताइएगा, और रो के डायरेक्टर जनरल कौन है। कल मैंने जब क्वेश्चंस की लिस्ट आपको वीडियो बनाई थी उसके अंदर बताया था, देखते हैं आप लोगों ने देखा या नहीं देखा, हो सकता है आने वाले दिनों में आपको देखने को मिले। आईबी के डायरेक्टर जनरल कौन है और रो के डायरेक्टर जनरल कौन है, आप दोनों का कमेंट करके मुझे बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट Current Affairs. अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सारे के सारे कर दो लाइक और अपने दोस्तों के साथ कर देना शेयर अगर चाहते हो डेली आप लोगों के लिए Current Affairs की क्लास होती रहे, क्योंकि ये क्लास बहुत तकड़ी क्लास है अपने आप में, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो हम दोपहर को 12 बजे की क्लास में मिस कर देते हैं वो इस क्लास में कवर हो जाता है। 12 बजे अब हम डिटेल्स में पढ़ेंगे तो 12 बजे भी मिलना, दोपहर को 12 बजे लाइव क्लास होगा, जीके के साथ साथ Current Affairs करेंगे। यहाँ पर सिर्फ Current Affairs होता है, वहाँ पे जीके और Current Affairs मिक्स होगा। तो चलो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all.